जब भारत अंग्रेजों का गुलाम था तो congress ने 1931 के कराची सेशन में ये कहा कि जब भारत स्वतंत्र हो जाएगा तो उसके संविधान में मूलभूत अधिकार यानी fundamental rights और उनमें हथियार रखने का अधिकार भी शामिल होगा। संविधान सभा में हथियार रखने का अधिकार पर चर्चा भी हुई, लेकिन बाद में हथियार रखने के अधिकार को भारतीय संविधान के fundamental rights जोड़ा गया। लेकिन आज आज़ादी के 75 साल बाद वो पहले वाली बात नहीं रही और परिस्थितियां बदल चुकी है।
भारत के कानून इतने जटिल हैं कि साधारण इंसानों को हथियार का लाइसेंस नहीं मिलता और गुंडे बदमाशों के पास बिना लाइसेंस के ही सारे हथियार मिलते हैं। लेकिन कभी ये सोचा है कि गुंडे बदमाशों और असामाजिक तत्वों से आपकी रक्षा कौन करेगा? जो लोग कानून से नहीं डरते, उनसे आपके प्राणों की रक्षा कौन करेगा? एक इज्जतदार शरीफ इंसान आज गुंडे बदमाशों के सामने डर के मारे भयभीत और लाचार हो जाता है, क्योंकि गुंडे बदमाशों के पास अवैध हथियार होते हैं जो उनको अपराध करने का हौसला देते हैं। सरकार के पास साधन कम है और काम ज्यादा। भारत में एक वीआईपी की सुरक्षा में तीन पुलिसकर्मी तैनात रहते हैं, जबकि सात सौ इकसठ आम भारतीय लोगों के लिए सिर्फ एक पुलिसकर्मी तैनात है। क्या सरकार सच में हर एक भारतीय की सुरक्षा कर सकती है? अगर कर सकती होती तो आज हर तरफ अपराधी न घूम रहे होते। हमको डर के साये में न जीना पड़ता। अपने सामान की, परिवार की और खुद की सुरक्षा आपकी अपनी जिम्मेवारी बन जाती है। गुंडे बदमाश अवैध हथियार प्रयोग करके आपको लूट लेते हैं, मार देते हैं और नुकसान पहुंचाते हैं। सोचिए, अगर आपके पास भी हथियार हो, वैध हथियार, और सामने वाले को पता हो कि आपके पास भी हथियार है, तो क्या वो आपको डराने की कोशिश करेगा? क्या भारत के हथियार कानूनों में बदलाव की जरूरत है? क्या समय आ गया है जब हथियार रखने का अधिकार मूल अधिकार बना दिया जाना चाहिए?
कृपया इस बारे में सोचिए और कमेंट करके बताएं। आपके विचार एक नई दिशा प्रदान कर सकते हैं। जल्दी ही पूरा वीडियो आएगा, इसलिए सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thanks for watching.